सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ इन्फिनिक्स की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। एक है इन्फिनिक्स का Smart 4 plus जो आपको मिलता है 8000 का, दूसरी तरफ है इन्फिनिक्स का Smart HD 2021 जो भी हाल ही में लॉन्च कर दिया इन्फिनिक्स ने सिर्फ 6000 का। तो दोनों में 2000 का फ़र्क है, Smart HD और 2000 सस्ता है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों मोबाइल्स में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं, अगर आप खर्च करते हैं 8000 तो इन्फिनिक्स के Smart 4 plus के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले आपको दिया गया है मोबाइल। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। इसके बाद आपको मिल जाता है ये ट्रांसपेरेंट कवर जिसकी क्वालिटी नॉर्मल है। स्क्रीन गार्ड भी दिया गया है जिसको आप खुद से लगा सकते हैं। इसके बाद मिल जाती है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत अच्छी हैं। बाकी दोस्तों इसके साथ आपको USB to micro USB cable दी गई है, टाइप सी केबल नहीं मिलती। वैसे इतनी बड़ी कमी नहीं है क्योंकि कीमत काफ़ी कम है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये सिंपल सा दस वाट का चार्जर है। फास्ट चार्जर तो आपको नहीं दिया गया है क्योंकि कीमत कम है। रेट के हिसाब से देखा जाए तो चार्जर आपको अच्छा मिल जाता है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है इन्फिनिक्स के Smart 4 plus के साथ 8000 में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको अच्छे ही दिए गए हैं। डेटा केबल की क्वालिटी भी सही है, चार्जर भी आपको 10 वाट का मिल जाता है और कवर भी दिया गया है। चलिए देखते हैं 2000 कम खर्च करते हैं तो Smart HD के साथ आपको 6000 में क्या-क्या दिया गया है। तो इसके बॉक्स में भी आपको सबसे पहले मिलता है मोबाइल। इसके बाद दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है कवर जिसकी क्वालिटी आपको अच्छी दी गई है Smart 4 plus के कवर की तरह। स्क्रीन गार्ड भी मिल जाता है इसके साथ भी। इसके बाद दी गई है वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी भी अच्छी है। बाकी दोस्तों Smart 4 plus के साथ जो आपको केबल दी गई है उसकी बिल्ड क्वालिटी आपको थोड़ी सी और अच्छी मिल जाती है इसकी केबल से। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है five volt one point two ampere का। तो दोस्तों इसके साथ आपको नॉर्मल चार्जर मिलता है, वैसे ज़्यादा बेटर आपको चार्जर दिया गया है इन्फिनिक्स के Smart 4 plus के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है इन्फिनिक्स के Smart HD 2021 के साथ 6000 में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो दोनों ही मोबाइल्स के साथ आपको अपनी जगह काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं। Smart 4 plus के साथ आपको बॉक्स के कंटेंट ज़्यादा बढ़िया मिलते हैं, लेकिन उसकी कीमत भी ज़्यादा है 2000। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी, लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स के बैक पैनल पर आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। दोनों के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन दिया गया है और दोनों के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है। इसी के साथ दोस्तों डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिया गया है। Smart HD के अंदर आपको कुछ इस तरीके से एरोज दिए गए हैं नीचे की तरफ जो काफ़ी बढ़िया लगते हैं। छोटी छोटी लाइनिंग्स भी मिल जाती हैं। Smart 4 plus के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दिया गया है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Smart HD के अंदर आपको 6000 में पीछे की तरफ एक कैमरा दिया गया है जो है 8 मेगापिक्सल का, और इसका फ्रंट कैमरा है 5 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल दी गई है। बाकी दोस्तों अच्छी चीज़ ये है 6000 के अंदर इसमें आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है बैक पैनल पे, ये खूब इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। Smart 4 plus के अंदर आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है 13 मेगापिक्सल का, दूसरा दिया गया है ए आई लेंस, फ्रंट कैमरा है इसका 8 मेगापिक्सल का। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको Smart 4 plus के अंदर भी मिल जाता है बैक पैनल पे। इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। फिर भी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा मिल जाता है Smart 4 plus के अंदर ही। कैमरे को लेकर Smart 4 plus ज़्यादा बढ़िया है Smart HD से। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों दोनों ही के डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा पसंद आए, इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Smart HD के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.1 इंचेस का। इसके अंदर आपको 6 इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है, तो ये मोबाइल काफ़ी कॉम्पैक्ट है, एक हाथ से चलाने में आपको दिक्कत नहीं होती। वहीं दूसरी तरफ इन्फिनिक्स के Smart 4 plus में आपको 6.85 इंचेस की डिस्प्ले दी गई है, तकरीबन 7 इंच के आसपास। तो डिस्प्ले साइज़ में आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है इन्फिनिक्स का Smart 4 plus. बाकी दोस्तों क्वालिटी आपको दोनों में एक जैसी दी गई है, I P S H D plus. User interface के बारे में बात करें तो इन दोनों मोबाइल्स में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है, अंदर से चलाने में दोनों ही मोबाइल्स आपको एक जैसे ही मिलते हैं। बाकी दोस्तों फिर भी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में इन दोनों मोबाइल्स के कैसे लग रहे हैं। यूजर इंटरफेस मुझे दोनों मोबाइल्स के नॉर्मल लगे। अब दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। इन्फिनिक्स के Smart HD के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन तो मिलता है Smart 4 plus की तरह, लेकिन नॉच के अंदर आपको थोड़ा सा और छोटा मिल जाता है Smart 4 plus. इसके अंदर आपको एजिस बेजल्स भी और कम दिए गए हैं। तो दोस्तों डिस्प्ले का जो साइज़ है और इसी के साथ डिज़ाइन है वो Smart 4 plus का ज़्यादा बढ़िया है। बाकी दोस्तों अगर आप कलर्स देखेंगे, डिस्प्ले की क्वालिटी देखेंगे तो डिस्प्ले के कलर्स ब्राइटनेस आपको दोनों के अंदर ही एक जैसे दिए गए हैं। इस चीज़ को लेकर दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं और दोनों एक जैसे हैं। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को तो Smart 4 plus के अंदर आपको इस तरफ सिम की ट्रे दी गई है। Smart HD के अंदर आपको सिम की ट्रे साइड में नहीं मिलती, इसका बैक पैनल हटाया जा सकता है, सिम अंदर की तरफ लगते हैं। खूबी यह है दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो चार्जिंग पोर्ट माइक दिया गया है दोनों के अंदर। स्पीकर आपको Smart HD में बैक पैनल पे मिलता है, लेकिन Smart 4 plus का ये जो कॉलिंग स्पीकर है यहीं से आपको दूसरे साउंड्स भी सुनने को मिलते हैं। तो इस चीज़ का फ़र्क है दोनों के अंदर। राइट साइड से आप देखेंगे तो इस तरफ दिए गए हैं वॉल्यूम के बटन्स, उसी के ठीक नीचे पावर के बटन्स। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो Smart HD के अंदर आपको हेडफोन जैक दिया गया है इस तरफ। Smart 4 plus में प्लेन डिज़ाइन है, ऊपर की तरफ कुछ नहीं दिया गया। इसमें आपको हेडफोन जैक नीचे की तरफ मिलता है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो स्टोरेज के अंदर दोनों एक जैसे हैं। बाकी दोस्तों रैम के अंदर फ़र्क है। Smart HD के अंदर आपको दी गई है छः हज़ार में दो जी बी रैम, वहीं दूसरी तरफ Smart 4 plus के अंदर आपको दी गई है आठ हज़ार में तीन जी बी रैम। तो एक जी बी रैम का फ़र्क है। Smart 4 plus के अंदर आपको एक जी बी रैम ज़्यादा दी गई है। बत्तीस जी बी में से दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको फ्री मेमोरी मिलती है तकरीबन पच्चीस जी बी के आसपास। तो स्टोरेज आपको दोनों मोबाइल्स के अंदर काफ़ी अच्छी फ्री दी गई है। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है। इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो Smart HD के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, Smart 4 plus के अंदर आपको बैटरी मिलती है छः हज़ार एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और भी ज़्यादा बढ़िया है Smart 4 plus, इसके अंदर आपको बैटरी और ज़्यादा अच्छी दी गई है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Smart HD के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का हीलियो ए ट्वेंटी प्रोसेसर, वहीं दूसरी तरफ Smart 4 plus के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का हीलियो ए ट्वेंटी फाइव प्रोसेसर। अब दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से हैं। जैसा आप व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं या फिर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपको गेमिंग वगैरह नहीं करनी बहुत ज़्यादा, तो इन दोनों के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ये दोनों मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किसमें ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप सस्ता Smart HD खरीद लीजिएगा। कम कीमत में इसमें आपको डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है Smart 4 plus की तरह, और ये मोबाइल थोड़ा कॉम्पैक्ट भी ज़्यादा है, एक हाथ से चलाने में आपको दिक्कत नहीं होती। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा चाहिए तो आप Smart 4 plus खरीदिएगा, कैमरे इसके अंदर आपको थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा दिया गया है। इसी के साथ अगर आपको बैटरी बढ़िया चाहिए तो भी आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा Smart 4 plus. वैसे आपको Smart HD के अंदर भी बैटरी काफ़ी अच्छी दी गई है, बाकी थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा मिल जाता है आपको Smart 4 plus ही बैटरी को लेकर भी। चार्जर भी इसके साथ आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बढ़िया चाहिए तो आप Smart HD खरीद लीजिएगा, क्योंकि दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको नॉर्मल ही प्रोसेसर दिए गए हैं, दोनों नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही हैं, तो आप सस्ता Smart HD खरीदिएगा। और दोस्तों अगर आपको रैम और स्टोरेज अच्छी चाहिए तो बस एक जी बी रैम का ही फ़र्क है, बाकी बड़ा फ़र्क तो आपको देखने को नहीं मिलता, तो आप सस्ता Smart HD खरीदिएगा अच्छी रैम और स्टोरेज के लिए, क्योंकि बत्तीस जी बी की स्टोरेज इसके अंदर आपको कम कीमत में Smart 4 plus की तरह ही दी गई है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी आपको दोनों के अंदर एक जैसी दी गई है। बस अगर आपको साइज़ और ज़्यादा अच्छा चाहिए तो आप इन्फिनिक्स का Smart 4 plus खरीद लीजिएगा। तो दोस्तों देखा जाए चार चीज़ें आपको फिर भी Smart HD के अंदर कम कीमत में काफ़ी बढ़िया दी गई हैं। एक तो इसका डिज़ाइन अच्छा है, दूसरा इसके अंदर आपको स्टोरेज बराबर मिल जाती है Smart 4 plus के, तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर वैसे ही दिया गया है, और चौथा इसके अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है Smart 4 plus की तरह। तो दोस्तों अगर आपको ये चार खूबियाँ चाहिए, इसके साथ बैटरी अच्छी चाहिए, तो अच्छी बैटरी के लिए वैसे आप ये मोबाइल भी ले सकते हैं। काफ़ी बढ़िया खूबियाँ हैं इसके अंदर, वो भी कम कीमत में, और इसकी सबसे बड़ी खूबी यही है कीमत इसकी काफ़ी कम है। लेकिन चार ही खूबियां हैं Smart 4 plus के अंदर आठ हज़ार में। एक तो इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, दूसरा इसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, तीसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले का जो साइज़ है वो और ज़्यादा बड़ा दिया गया है, और चौथा इसके अंदर आपको एक जी बी रैम ज़्यादा मिल जाती है। तो दोस्तों दो हज़ार महंगा होने की वजह से Smart 4 plus आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है इन दोनों मोबाइल्स में। खूबियाँ इसके अंदर आपको थोड़ी सी और ज़्यादा अच्छी दी गई हैं, तो इतना फ़र्क है इन दोनों के अंदर। अब आप बताइएगा नीचे कमेंट करके कि आप 6000 में सस्ता Smart HD खरीदना पसंद करेंगे या फिर 8000 में Smart 4 plus. ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।